Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम आपको आठ कली का राजपूती लहंगे की cutting and stitching करना बताएंगे। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल आइकन को दबा देना ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। सो फ्रेंड्स, चार मीटर का हमने कपड़ा ले लिया है, उसमें से हमने आठ कलियाँ निकालनी है। सबसे पहले हम कपड़े को अच्छे से फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद हम लहंगे की लेंथ लेंगे। lehenga जो हमारा है वो चौंतीस इंच का है। जितनी भी आपकी लहंगे की लेंथ होती है उसमें से हमें दो इंच कम रखना है। सो ये देखिए, हमने इसको डबल फोल्ड कर लिया है और अब हम इसकी लेंथ पे निशान लगाएंगे। सो चौंतीस इंच का हमारा lehenga है। ये देखिए, चौंतीस चौंतीस में हमें दो इंच कम कर लेना है। सो बत्तीस इंच हमें लहंगे की लेंथ रखनी है। ये देखिए, बत्तीस इंच का हमें लेंथ रख के इसको लेंथ रखनी है बत्तीस इंच। अब इसको हम एक बार और फोल्ड कर लेंगे। ये हमने फोल्ड कर लिया है, इसको हम एक बार और फोल्ड कर लेंगे। इसमें से हमारे चार पल्ले निकलेंगे। ये देखिए, हमारे चार कपड़ा लगभग हो चुका है। दो हमारे ये दो हमने और निकाल लिए हैं। अब हम इसमें डबल फोल्ड हम इसको अच्छे से करके बत्तीस इंच का हमने इक्वल रख लिया। अब अच्छे से हम तय करके अब इसको हम रख लेंगे। ये देखिए, हमने इसको तय करके अच्छे से रख लिया है। अब इसको हम अच्छे से देख लेंगे। ये हमारा बत्तीस इंच का है दोनों साइड से। अब जो हमने सामने लिया है वो भी हम अच्छे से देख लेंगे। हमारा ये भी हमारा बत्तीस इंच का होना चाहिए, छोटा या बड़ा नहीं होना चाहिए, वरना कलियां भी छोटी या बड़ी हो जाएंगी। सो हम इसको अच्छे से बत्तीस इंच में एडजस्ट कर लेंगे। ये भी हमारा लगभग बत्तीस इंच के आसपास हो गया है। ये देखिए, हमने सारा साइज़ करके बत्तीस इंच का रख के अब हम इसकी cutting कर लेंगे। इसको अच्छे से सेट करके बत्तीस इंच का हमने अब इसको कट कर लिया है। ये हमारी आठ कलियों का lehenga कट करने का सबसे इजी तरीका है। ऐसे हम कट करेंगे तो आपका लहंगे भी काफ़ी अच्छी फिनिशिंग आएगी और कली भी छोटी बड़ी नहीं होएगी। अब साइड से भी हम इसको अलग कर लेंगे और अपोजिट साइड जो पार्ट्स जॉइंट है, जहाँ भी हमें जॉइंट दिखेगा हम उसको अलग कर लेंगे। ये देखिए, हम यहाँ से जॉइंट है, इसको भी हम अलग कर लेंगे कट करके। ये हमने इसको कट कर लिया है। दोनों ऊपर और नीचे दोनों को हम अच्छे से कट कर लेंगे, जिससे हमारे पास चार पार्ट्स अवेलेबल हो जाएंगे। इन चार पार्ट्स में से हमें आठ कलियां निकालनी है।
ये देखिए अब हमने ये हमारे पास चार पार्ट हो गए हैं, इनमें से हम आठ कलियां निकालेंगे। ये हमारे पास कट हो चुका है। आप अच्छे से आराम से कर सकते हैं ताकि फिनिशिंग अच्छी आए, जल्दबाजी नहीं करें। ये टोटल हमारे पास चार पल्ले हो चुके हैं। ये देखिए एक, दो, तीन और ये चार, चार पल्ले हमारे पास हो चुके हैं। अब इनको कैसे कलियां निकालनी है वो मैं आपको दिखा रही हूँ। सबसे पहले हमें पार्ट्स को जो किनारी वाली साइड है, ये देखिए उल्टी है और ये हमने सीधी साइड रखी हुई है। किनारी हम अपनी साइड करके और सीधा पल्ला रखेंगे। जैसे हम पहला पल्ला रख रहे हैं वैसे ही हमें तीनों पल्ले, बाकी टोटल चारों पल्ले इस टाइप से ही रखने हैं। ये भी हमने किनारी अपनी हमारी साइड करी है और इसको सीधा पल्ला रखा है। अगर आप उल्टा रख रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, तो बाकी भी आपको उल्टा ही रखने पड़ेंगे। बस इसमें यही छोटी सी आपको ध्यान देने वाली बात है, वरना आपकी कलियां अच्छे से नहीं कट होंगी। सो ये देखिए हमने total same as it is हमने सारे पल्लों को ऐसे ही एडजस्ट कर लिया है। ये हमारे पास चारों पल्ले सेम डायरेक्शन में हमने इसको रख लिया है। चारों पल्लों को अच्छे से सेट कर लेंगे, बराबर इक्वल चारों कोने मिलाकर इसको हमको अच्छे से चारों कोने मिला के अच्छे से सेट कर लिया है। ये सबसे इजी और बेस्ट तरीका है आठ कलियों का lehenga बनाने का। अब फ्रेंड्स हमारी जो कमर का साइज़ है, ये देखिए हमारी चौवालीस कमर है, तो जो एक साइड का नेफा होता है वो हमारे बाईस इंच का है। तो हम बाईस इंच की कमर का आधा करेंगे। बाईस इंच की हमारी ग्यारह है और फिर उसका हम आधा करेंगे। फोर्थ पार्ट लेना है हमें, पहले हमारी बाईस इंच है, फिर उसका आधा करके ग्यारह इंच और ग्यारह का आधा साढ़े पाँच, तो साढ़े पाँच में हम डेढ़ इंच एक्स्ट्रा कर लेंगे। तो साढ़े पाँच हमारा फिटिंग का आया है, तो हम सात इंच पे निशान लगा लेंगे। ये देखिए जो साढ़े पाँच आया था उसमें डेढ़ इंच हमें एक्स्ट्रा लेना है, जितनी भी हमारी बेल्ट होती है उसका फोर्थ पार्ट इस टाइप से करना है। चवालीस की हमारी चवालीस का fourth one and five and half. ये देखिए हमने सात इंच का निशान लगा लिया। अब सीधी साइड हमने सात इंच का हमारे हमने राइट हैंड में लगाया है, लेफ़्ट हैंड में हमें अपोजिट साइड में सात इंच का निशान लगाना है ताकि ये तिरछा ऐसे लाइन हमारी ड्रॉ हो जाए। ये देखिए हमने अपोजिट साइड में सात इंच का निशान लगाया है। अब हम इस निशान को मिला देंगे। ये देखिए हमारे तिरछा, ध्यान रहे फ्रेंड्स हमें राइट हैंड में जो हमारी किनारे की साइड है, वैसे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन सिलाई करने में आपको इजी होएगी और आपकी कलियां भी छोटी या बड़ी नहीं होंगी, वो आपको सिलाई में आगे दिखाऊंगी। इस तरह से आप सिलाई करेंगे तो आपको नीचे से लहंगे की cutting करने की भी कोई ज़रूरत नहीं रहेगी, एकदम गोलाई आ जाएगी।
सो फ्रेंड्स, ये देखिए हमने इसको कट कर लिया है। इस तरह से आप कट करेंगे तो आपकी कलियां भी छोटी बड़ी नहीं होंगी और जो लहंगे की नीचे से cutting आती है वो भी आपको नहीं करनी पड़ेगी। ये हमने इसको चार हमारे पास ये कलियां हो गई, चार हमारे पास दूसरी कलियां हो गई, तो टोटल हमारे पास आठ कली हो चुकी हैं फ्रेंड्स। ये देखिए चार हमारे पास ये हो गई, चार दूसरी वाली, टोटल आठ कलियां हमारे पास हैं। अब इनको जॉइंट कैसे करना है वो मैं आपको बता रही हूँ। ये देखिए जो किनारे वाली साइड है हमें वो उसको एज it is रखना है और जो अपोजिट साइड है बिना किनारे के उसको उसको लेके हमें इसके ऊपर उल्टा रखना है। इस तरह से हमने इसको उल्टी शेप में एक सीधा और एक उल्टा, किनारे वाली साइड हमें नीचे रखनी है ताकि हम सिलाई करते टाइम कोई प्रॉब्लम नहीं आई। ये देखिए हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे तो हमारी किनारे के ऊपर सिलाई आ जाएगी और इसके रुए भी साइड से नहीं निकलेंगे। ये मैं आपको देखिए अच्छे से एडजस्ट करके बता रही हूँ। इसे जो ऊपर वाला पार्ट्स होता है वो किनारी नहीं होती तो वो आपको खींचना नहीं है। मेन पॉइंट यही है, आपको ये खींचना नहीं है। और इसको ऐसे फोल्ड करके इससे आपकी जो कलियां हैं वो भी छोटी बड़ी नहीं होएंगी। ये देखिए ये भी नहीं छोटी बड़ी होएंगी। इसको हम एडजस्ट अच्छे से कर लेंगे और ऊपर वाले पार्ट्स को हमें खींचना नहीं है, इसको हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे तो हमारी जो कलियां हैं वो इक्वल आएंगी। ये मैं आपको सिलाई करके, ये देखिए मैंने आपको सिलाई करके दिया, ये हमारा बिल्कुल ना के बराबर थोड़ा उन्नीस बीस का फ़र्क है। बाकी अगर आप इसकी cutting नहीं भी करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ये बहुत ही कॉमन वो है। सो अब ये देखिए हमने दो कली जोड़ी, बाकी की हमें चारों कलियां इस टाइप से ही जॉइंट करनी है। अब हमें इसके जो बाकी की जो चार कलियां हमारे पास इस टाइप से आई हैं वो हम एक के ऊपर एक रख के इसको ऐड कर देंगे। तो दूसरा पार्ट भी हमने जॉइंट कर लिया। अब इसको कैसे जॉइंट करना वो मैं आपको बता रही हूँ। जो ये दो पार्ट्स हमने जॉइंट करे ये इसके ऊपर रख के हम अब हमें इसमें फ्रेंड्स किनारी नहीं है तो आपको थोड़ा अच्छे से डबल फोल्ड करना है। किनारी वाली साइड हमने एक बार फोल्ड करी थी और इसको हम दो बार फोल्ड कर लेंगे ताकि इसकी साइड से रुए नहीं निकले और लहंगे की फिनिशिंग भी अच्छी आए। इसमें भी सेम एज it is हमें ऊपर वाली कली को खींचना नहीं है, वरना हमारी जो नीचे से गैप आता है वो काफ़ी हद तक दिखता है वो गैप। और इसमें आपको दिख रहा है हमारा कोई गैप नहीं दिख रहा है। ये देखिए ये हमने भी इसकी सिलाई डबल फोल्ड करके अच्छे से कर लेंगे। सो हमारे पास चार कलियां इस टाइप से ऐड हो चुकी हैं। सो ये चार हैं, बाकी भी चार हैं, उनको भी हम ऐसे ही जॉइंट कर लेंगे। ये देखिए चार हमारे पास ये पार्ट्स आ गए हैं और जो दूसरे वाले चार पार्ट्स हैं सेम उसको भी हम इसके ऊपर रख के जॉइंट कर लेंगे। सेम हम ऐसे ही बाकी वाले चार पार्ट्स को भी same as it is joint करेंगे।
ये देखिए जो हमारे पास दूसरे पार्ट्स हैं उसको भी हम ऐसे ही रख के फोल्ड करके साइड से किनारे इसी तरह से जॉइंट कर लेंगे। ये हमने जॉइंट कर लिया है। ये हम साइड से भी इसी टाइप से जॉइंट कर लेंगे ताकि इसकी फिनिशिंग अच्छी आए। ये देखिए हमने दोनों साइड से इसकी गोलाई लेते हुए हमने सारी कलियाँ जोड़ ली हैं, सिर्फ नेफे के लिए थोड़ी सी छोड़ी है, वरना हमने सारी इसकी जॉइंट कर ली है। सो फ्रेंड्स, अब नीचे से हमें कैसे cutting करनी है मैं आपको वो दिखा रही हूँ। वैसे तो हमारा है नहीं तो बिल्कुल हल्का हल्का है, इसलिए हम इसको थोड़ा थोड़ा ही शेप दे के कट कर लेंगे। इसमें ज़्यादा हमारा गैप आया नहीं है। मैं आप एक वीडियो और डाल दूँगी, अगर आपका ज़्यादा गैप आए तो आपको किस तरह से कट करना है वो मैं आपको वीडियो में बता दूँगी। सो हम इसमें बिल्कुल थोड़ा थोड़ा है तो इसलिए हम इसको थोड़ा थोड़ा ही कट कर लेंगे साइड से। अगर आप नहीं भी कट करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, सिलाई में आपके ये दब जाएगा। सो फिर भी हम थोड़ा थोड़ा कर ही लेते हैं ताकि ये lehenga हमारे अच्छे से गोलाई एडजस्ट हो जाए। मैं आपको इसको फोल्ड करके दिखाऊंगी कि किस टाइप से आपकी ये अच्छे से सेट हो गया है। इसमें आपको दिखेगा कि हमारा कोई भी छोटा या बड़ा कली का कोई भी गैप नहीं आया और नीचे से ऊपर से एकदम इक्वल फिनिशिंग काफ़ी अच्छी आई है। सो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना न भूले और चैनल को सब्सक्राइब करना भी न भूले। बेल आइकन को दबा देना ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। सो फ्रेंड्स, ये आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। Bye bye friends.